नमस्कार दोस्तों, envirocademy पे आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, mock test 3 तैयार है आपके लिए। mock test 2 जो है mock test 1 के कंपेयर में कम बच्चों ने दिया। mock test 2 मात्र 3000 बच्चे जो हैं उसमें अपीयर हुए एंड जो हाईएस्ट स्कोर रहा है उस टेस्ट का वो रहा है 139 आउट ऑफ 150। एंड अगर आप देखें मैक्सिमम बच्चे जो हैं 70 क्वेश्चन के आसपास, अ, सही कर पाए हैं। एंड, अ, बहुत सारे बच्चे तो ऐसे भी हैं, ठीक है, जो कि 50 भी क्रॉस नहीं कर पाए हैं, क्योंकि 70 तो एवरेज है। तो जो बच्चे, अ, 140, ठीक है, 130, 120 ऐसे कर पा रहे हैं सही, तो उनसे थोड़ा सा एवरेज ऊपर चला गया। बट अगर हम देखें तो बहुत सारे बच्चे तो 40, 30, 20 इस रेंज में भी हैं, है ना। तो कम नंबर जो रहा है, अ, जो बच्चे कम अटेंड किए हैं, अ, पिछला mock test, इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि mock test 1 में भी बहुत कम बच्चों का स्कोर गया था। देखिए बच्चे, अ, अच्छा mock test जो है वो मुश्किल नहीं होते हैं। अच्छे mock test जो हैं वो आपको, अ, एक सही पाथ, एक सही रास्ता दिखाते हैं। ये जो mock test है हमारा, ये एनटीए के पैटर्न पे है, है ना। पहले 50 क्वेश्चन पेपर 1 से लिए गए हैं, जो, अ, एनटीए ने जो पिछले क्वेश्चंस किए हैं पिछले सालों में वही हैं। एंड वैसे ही 100 क्वेश्चन पेपर 2 से हैं, जो, अ, जो है एनटीए ने, सीबीएसई ने, यूजीसी ने किए हैं, वो क्वेश्चन है। तो इस तरीके का जो mock test है वो बेसिकली आपको सही दिशा दिखाता है कि आपकी तैयारी किस दिशा में है, है ना। हम आसान आसान से क्वेश्चन तैयार करके आपको दे दें और आपका स्कोर हाई आए, ठीक है, तो डेफिनेटली अगर स्कोर हाई आता है तो बच्चे mock test ज़्यादा भी देते हैं कि भैया हाँ मेरे तो अच्छे जा रहे हैं, बट उसका कोई फ़ायदा नहीं है। एग्जैक्ट दिशा पता होना आपको बहुत ज़रूरी है कि आप तैयारी कर रहे हैं कि आपकी तैयारी किस दिशा में चल रही है। तो हमेशा की तरह आपको मैं यही कहूँगा कि जब भी आपके पास में 3 घंटे का समय होगा तब जो है mock test आप ये देना, आराम से टाइमर लगा के बैठना, एक एक क्वेश्चन आप पढ़ना एंड उसको सही, अ, तरीके से जज करके आपने अपना आंसर देना है। जैसे ही आप अपना, अ, पेपर सबमिट करेंगे, आपके पास में आपका स्कोर आ जाएगा एंड आपकी ईमेल पे इसका रिस्पॉन्स आ जाएगा, जिससे कि आपको पता चलेगा कि कौन सा क्वेश्चन आपने सही किया है और कौन सा क्वेश्चन आपने गलत किया है। ठीक है बच्चों, अभी आपके पास में काफ़ी समय है। आ, अगर हम देखें तो 12-13 दिन तो हैं ही हैं। इस, इन दिनों में आपकी तैयारी जो है, अ, और ज़्यादा अच्छी हो सकती है अगर आपका रिवीजन जो है अच्छा हो। आ, मैं यही आपको कहूँगा कि पी वाई क्यू पे थोड़ा फोकस दो एंड न्यूमेरिकल पोर्शन पे थोड़ा फोकस करो अपना, एंड जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक मैं हमेशा आपको बताता आया हूँ उन पे जो है थोड़ा सा अपना फोकस डाल के उनको रिवाइज़ कर लो। इतना अगर आप कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपका जो है नेट नहीं रुकता है। थोड़ी सी मेहनत जो बच्चे पहले से, आ, स्टार्ट, आ, कर दिए हैं मेहनत करनी, वो जे आर एफ के आसपास होते हैं, जे आर एफ उनका हो जाता है, क्योंकि जे आर एफ का सीट लिमिटेड है।
है ना। बट फिर भी जो मेहनत करते हैं उनका जेआरएफ हो ही जाता है। जेआरएफ कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बहुत सारे बच्चे जो हैं हमारे कई सालों से लगातार जेआरएफ करते आ, आ ही रहे हैं, ठीक है। मैक्सिमम जेआरएफ हमारी एकेडमी से ही निकलते हैं। बट आ, अगर आप सही दिशा में अपना रिवीजन करोगे तो आपके चांसेस अगर नेट के हैं तो जेआरएफ तक पहुंच सकते हैं इन बारह तेरह दिनों में। बस आपने पीवाईक्यू पे फोकस डालना है अपना। एंड जो क्वेश्चन अभी से तीन मॉक टेस्ट, तीसरा mock test है, तीनों mock test में आप देखेंगे कि भैया कौन से टाइप के क्वेश्चन आप नहीं कर पा रहे हैं, उस पोर्शन पे आप थोड़ा फोकस तो करो, ठीक है। अगर डीआई नहीं आपको समझ में आ रहा है तो डीआई पे थोड़ा फोकस डाल दो, या पेपर टू में कोई ऐसा टॉपिक है जिस पे आपको ज़्यादा परेशानी आ रही है, है ना, तो उस पर थोड़ा फोकस करो। तो इस तरीके से क्या होगा कि आ, आपकी जो तैयारी है उसमें बहुत इम्प्रूवमेंट होगा एंड आपके जेआरएफ के चांसेस इंक्रीज़ हो जाएंगे, ठीक है बच्चों। इस टेस्ट का लिंक हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हम डाल देंगे, टेलीग्राम पे, ब्रॉडकास्ट लिस्ट में, सभी जगह पे, जिससे कि आप आसानी से इसको जो है देख पाओ। बट ऐसे जल्दबाजी में टेस्ट मत देना कि आपके पास में दस मिनट का समय है और आप जो है टेस्ट दे रहे हो, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। आराम से तसल्ली से बैठ के तीन घंटे के समय में ही आपने इसको एग्ज़ाम को देना है बच्चों, ठीक है। हमेशा की तरह हमारा सपोर्ट आपके साथ में है, हमेशा रहेगा। बस आप मेहनत करो, ठीक, सही दिशा में जब आप मेहनत करता है बच्चा, रिज़ल्ट आता है, हमें बहुत खुशी होती है। यही हमारा उद्देश्य है कि इन्वायरमेंट साइंस का हर बच्चा जो है अपनी ज़िंदगी में अच्छा करे, ठीक है बच्चों। जियो बच्चों, take care, God bless you all.